नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका चल पर इस वक्त की बड़ी खबर के साथ एक बार फिर से आपके सामने मौजूद है, जहां पर चलेंगे सबसे पहले और बड़ी खबर में आपको बताएंगे लोकतंत्र का मतलब 5 साल में एक बार चुनाव जीतकर सत्ता भोगना नहीं होता, बल्कि हर सवाल का जवाब सत्ता में बैठे लोगों को देना पड़ता है। और ऐसे में भारतीय जनता पार्टी को असली लोकतंत्र सिखा रहे हैं किसान। संयुक्त किसान मोर्चा के आंदोलन को फिर से रोकने की की गई कोशिश, बैरिकेडिंग तोड़कर चले गए। आगे बताएंगे किसानों की महापंचायत को लेकर क्या बड़ी खबर सामने आ रही है। दोस्तों इसी के साथ में चलेंगे और भी बड़ी अपडेट की तरफ, लेकिन उससे पहले अगर आप भी संयुक्त किसान मोर्चा के बेरोजगारी और अन्य मुद्दों को लेकर किए जा रहे आंदोलन का समर्थन करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबाकर कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखकर बताइएगा। संयुक्त किसान मोर्चा और अन्य संगठन के द्वारा बेरोजगारी और अन्य मसलों को लेकर दिल्ली के जंतर मंतर पर महापंचायत बुलाई गई है। दोस्तों महापंचायत की शुरुआत हो चुकी है। इसमें शामिल होने के लिए जंतर मंतर पर बड़ी संख्या में किसान पहुंचे। किसानों को रोकने के लिए दिल्ली पुलिस ने एक बार फिर से कोशिश की और सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए, लेकिन उसके बाद भी हजारों की संख्या में किसानों ने जगह जगह बैरिकेडिंग्स को हटाकर जंतर मंतर की तरफ कूच कर दिया। इसमें पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश के किसान बड़ी तादाद में पहुंचे हैं। किसान संगठन अपनी मांगों को लेकर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को एक ज्ञापन सौंपना चाहते हैं। इससे पहले दिल्ली पुलिस ने आंदोलन को देखते हुए जंतर मंतर और आसपास के इलाकों के अंदर भारी मात्रा में पुलिस बल तैनात किए। आसपास के मेट्रो स्टेशन को भी पुलिस छावनी में तब्दील कर दिया गया। दिल्ली पुलिस ने इस महापंचायत को कानून व्यवस्था का हवाला देकर इजाजत नहीं दी थी, फिर भी काफी संख्या में किसान यहाँ पहुंच गए और इतनी बड़ी संख्या में किसानों की मात्रा होने के बाद किसानों ने महापंचायत किया है। गौरतलब है कि किसान संगठन बेरोजगारी लखीमपुर खीरी में न्याय दिलाने और स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशों के तर्ज पर एमएसपी की गारंटी देने और बिजली बिल माफ करने जैसे अहम मुद्दों के साथ भाजपा सरकार को घेरने के लिए जंतर मंतर पर महापंचायत कर रहे हैं। यह आंदोलन संयुक्त किसान मोर्चा और अन्य सहयोगी संगठन के साथ में मिलकर किया जा रहा है। वहीं आपको बता दें कि संयुक्त किसान मोर्चा का मुद्दा केवल किसानों पर आधारित है, लेकिन संयुक्त किसान मोर्चा के साथ में दोस्तों तकरीबन 40 और संगठन है जिन्होंने मिलकर ये महापंचायत बुलाई है, जिसमें बेरोजगारी का सबसे बड़ा मसला उठाया जा रहा है। दरअसल दोस्तों बीकेयू एकता सिद्धपुर के जगजीत सिंह इस विरोध का नेतृत्व कर रहे हैं। बीकेयू एकता सिद्धपुर का समर्थन करने वाले किसान संगठनों की बात की जाए तो इसमें राष्ट्रीय किसान मजदूर महासंघ, भारतीय किसान यूनियन के कई सारे क्षेत्रों के संगठन इसमें शामिल है। दोस्तों इसके अलावा भारतीय किसान यूनियन Rakesh tikait वाला जो है, जिसे बीकेयू अराजनीतिक कहा जाता है, वो भी इसमें शामिल है। तो कुल मिलाकर एक अच्छा सा बड़ा सा एक छाता तैयार हो गया है जिसके नीचे सभी लोग मिलकर विरोध कर रहे हैं। कुल मिलाकर बेरोजगारी और महंगाई को भी इस बार काफी बड़ा मुद्दा बनाया जा रहा है दोस्तों। और ऐसे में देखते हैं इस मामले पर क्या जानकारी आगे निकलकर सामने आती है। एक और बड़ी अपडेट की माने तो congress party की ओर से भारत जोड़ो आंदोलन की शुरुआत को लेकर Rahul Gandhi ने सिविल सोसाइटी के लोगों से बातचीत की है। दोस्तों इस दौरान Rahul Gandhi के साथ में कई सारे सिविल सोसाइटी के लोग मौजूद रहे। आपको बता दें कि इस दौरान योगेंद्र यादव से लेकर कई लोगों ने अपनी हाजिरी दी है। सभी लोगों से बात करते हुए Rahul Gandhi ने कहा कि वो चाहते हैं कि देश के अंदर जिस तरीके का माहौल बनाया जा रहा है, इससे उभरने के लिए, देश को फिर से पटरी पर लाने के लिए, देश के अंदर भाईचारे को स्थापित करने के लिए सिविल सोसाइटी के लोग भी भारत जोड़ो आंदोलन के साथ में आए, उनका भी स्वागत किया जाएगा। Rahul Gandhi की इस अपील के बाद बड़ी संख्या में सिविल सोसाइटी के लोग उनके साथ में खड़े होने की तैयारी कर रहे हैं। दोस्तों कुल मिलाकर ये बड़ी अपडेट आती है जिसकी जानकारी हमने आप तक पहुंचाई है। अगर आप लोग कोई भी खबर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबाकर हमारे साथ लगातार बने रहिएगा। जुड़े रहने के सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। देख रहे थे आपका अपना चैनल। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।